आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे वेबसाइट्स की जो आपके प्राइमरी, सेकेंडरी और जीसी या ए लेवल्स के बच्चों के काम आएंगी नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल लाइफ कास्ट में दोस्तो, जैसा कि आपको पता है कि कुछ स्कूल्स तो इसी हफते बन हो गए हैं और मंडे से सारे स्कूल्स बन रहेंगे, कब तक किसी को पता नहीं आप, मैं और मेरे जैसे हजारों लोग घर से काम या फिर work from home कर रहे हैं, उपर से बच्चे भी घर पर हैं, इसलिए weekdays पर खूप उचलकुद होने वाली है दिन भर mobile phones, Xbox, video games चलेंगे ऐसे में बच्चों की पढ़ाई effect ना हो, इसलिए स्कूल्स को ऐसे resources ready रखने होंगे, जिससे बच्चे घर बैठे पढ़ाई कर सकें जैसे की online classrooms, homework वगेरा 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 लेकिन आपको पताईए घर में कैसा माहूल रहने वाला है दोस्तो, sky, netflix, prime video तो दिन बर चलता ही रहेगा, लेकिन what about learning तो दोस्तो, फिकर not, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसी काम की websites और resources जिससे पढ़ाई भी होती रहेगी और बच्चों की मस्ती भी चलती रहेगी तो चलिए शुरू करते हैं, पहले जान लेते हैं कुछ free websites और फिर देखते हैं कुछ paid websites दोस्तो, वीडियो के end तक हमारे साथ बने रही हैं क्योंकि इसमें सिर्फ बच्चों के लिए ही नहीं मैंने कुछ आपके काम की भी information share करी है दोस्तो, वीडियो शुरू होने से पहले मैं बता दूँ, ये वीडियो कोई sponsored वीडियो नहीं है इन सारी websites को मैंने काफी सालों से use किया है और इससे मुझे और मेरे बच्चों को अच्छे results मिले हैं तो उमीद है आपको भी ये websites पसंद आएंगी सबसे पहली free website है teaching ideas वैसे तो ये teachers के लिए बनी website है जिसमें हजारो classroom ideas है लेकिन इसे parents और students भी use कर सकते हैं यहाँ पर आप English, science, arts, computing जैसे important subjects में use होने वाली हजारो worksheets और materials डाउनलोड कर सकते हैं वो भी free में दूसरी free website है maths is fun maths lovers और haters दोनों के लिए ये best website है बहुत सारी worksheets, maths games और puzzles बिलकुल free में आपको यहाँ मिल जाएंगे तीसरी website है primary resources हलाकि ये website है teachers के लिए to download various resources posted by other teachers लेकिन इसे parents और students भी use कर सकते हैं primary से लेके secondary के बच्चों के लिए ये best free website है चौती website है Oxford owl जी हाँ दोस्तों अगर आप reception से लेकर year 6 तक के बच्चों के लिए एक all-in-one website ढूण रहे हैं तो आपको Oxford owl जरूर पसंद आएगी यहाँ पर English, Maths, Kids Activities के बारे में बहुत सारी information आपको मिलेगी प्लस यहाँ पर हजारों e-books हैं वो भी free में तो आज ही website पर जाईए और अपना account बनाईए पांचवी website है BBC ByteSize जी हाँ दोस्तों BBC एक news organization ये entertainment organization ही नहीं बलकि एक giant website है इसी giant website की एक micro site है BBC ByteSize जहाँ पर आपको primary, secondary, GCSE तक के बच्चों के लिए धेर सारे information मिलेगी वो भी free में चटवी या फिर sixth website है English for Everyone ये एक US website है जहाँ पर आपको English, grammar, synonyms, antonyms, parts of speech, verbs, comprehension जैसे topics पर हजारों worksheets मिल जाएंगे और साथवी website है Easy Science for Kids ये भी एक US website है dedicated to science यहाँ पर आपको animals, plants, human body से लेकर earth sciences, biographies और latest technologies के बारे में information free में मिल जाएगी इसके अलावा अगर आप आपके बच्चों को इंडिया के state boards के books दिखाना चाहते हैं जैसे कि Indian history जो यहाँ के स्कूलों में पढ़ाई या सिखाई नहीं जाती पूरी की पूरी textbooks आप legally डाउनलोड कर सकते हैं उनकी websites पर मैं पढ़ा हूँ महराश्रा की SSE board से वीडियो के description में दी हुई e-balbharati के link पे आप जाएं और बच्चों की class select करके कोई भी book आप असानी से डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप केंद्रिय विद्याला या फिर CBSC board से पढ़े हैं तो आप NCRT की website पजाकर अपने बच्चों की class select करके books, pdf या फिर e-pub format में legally डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तो ये तो थी free websites की बात आईए बात करते हैं कुछ paid websites की सबसे पहली और सबसे बड़ी है Twinkle UK एक paid website है लेकिन school closures के लिए Twinkle ने अपनी website पर एक special area बनाया है जहां पर year wise बहुत सारी free resources publish किया है आप इस वीडियो के description में दी हुई link पर click करके direct इस area पर जा सकते हैं दोस्तो दूसरी paid website है ixl.com ये एक और website है जो maths और English के लिए best paid website है यहां पर आपको धेर सारी worksheets और exercises easily मिल जाएंगी दोस्तो तीसरी paid website है education.com ये एक US-based website है जहां आपको धेर सारे free printable worksheets और activities मिल जाएंगी वैसे इनका monthly plan भी है ये तो थी educational websites की बात हैं अगर आप online books और magazines में interest रखते हैं तो audible और kindle के बाद अगर किसी का नाम आता है तो वो है script website का वैसे तो इनका एक मेने का free trial होता है जिसके बाद आप 10 pound डालके इनका subscription monthly continue कर सकते हैं वैसे normally आपको इसके लिए आपके credit card details देने पड़ेंगे लेकिन script के CEO Mr. Trip Adler ने recently एक tweet में कहा है कि social distancing को ध्यान में रखते हुए script ने अपनी पूरी books and magazines और audiobooks के library एक महिने के लिए बिलकुल free कर दिये और इसके लिए आपको कोई credit card details नहीं देने होंगे इस वीडियो के description में दी हुई link पे आप click करें और सीधा एक महिने के लिए ये offer enjoy करें जितने चाहें books पड़े या सुने आप मैंसे बहुत लोगों की बच्चपन की यादों से जुड़ा हुआ है अमर चित्रकता और Tinkle Comics जी हाँ दोस्तों अमर चित्रकता और Tinkle ने अपनी पूरी library ओपन कर दी है एक महिने के लिए बिलकुल फ्री आप इस वीडियो के description में दी हुई link पे click करें और ये offer का अनद उठाएं दोस्तों अगर आपके बच्चे 8 से 14 age group में हैं और current affairs या general knowledge में interest रखते हैं और उनके curious minds और उनके मन में उमढ रहे हजारों सवालों के जवाबों के लिए मैं आपको recommend करूंगा The Week Junior magazine जी हाँ दोस्तों The Week magazine ने बच्चों के लिए release किया हुआ magazine है जहां पर कई तरह के topics cover किये जाते हैं जैसे कि science, animals, news, current affairs, geography and nature हर हफते आपके घर post से ये आ जाएगा ज्यादा pages भी नहीं होते करीब 40-50 pages और धेर सारी photos और रोचक information से भरपूर होता है ताकि reading में बोरियत ना हो इनकी introductory offer भी चल रही है जहां पर आपको मिलेंगे 6 issues बिलकुल free अगर आपको पसंद आया तो आप 6 मैने या फिर साल बर का subscription भी ले सकते हैं बढ़ाई तो बहुत हो गई दोस्तो social distancing की वज़े से आप घर से बाहर नहीं जा सकते तो घर बैठे बच्चों के लिए PE classes join कीजिए Mr. Joe Wicks के साथ जी हां दोस्तो Joe Wicks एक famous body coach है जो उनके YouTube channel पे online sessions कंड़क करते हैं तो 23rd March यानि Monday से उनके live PE session शुरू होने वाले हैं वीडियो के description में उनके YouTube channel के information है आप उनके channel पे जाके जरूर उनने support करें इसके अलावा कई सारे YouTube channels हैं जो आपके बच्चे enjoy करेंगे जैसे कि Crash Course Kids Science Channel National Geographic Kids Channel Free School Channel और Geography Focus Channel दोस्तो वीडियो end करने से पहले मैं आपको बता दू Z5 जो Z का OTT portal है इन्होंने अपनी prices में काफी reduction की है इनका package जो 45 pounds per year हुआ करता था अब मिल रहा है 30 pounds per year में Hotstar जो Star का OTT platform है जो इनका 60 pounds per year का package था जो अब मिल रहा है 50 pounds में Eros Now जो movie का सबसे बड़ा platform है इनका package हुआ करता था 52 pounds जो अब मिल रहा है 40 pounds में अगर आप Disney के fans है और Disney characters enjoy करते हैं तो अपने Disney Plus का नाम जरूर सुना होगा जी हाँ दोस्तो Disney Plus UK में launch हो रहा है इसी मैने याने के March में तो फिलाल इनकी introductory offer चल रही है जहाँ पर आपको मिलेगा पूरे साल भर का package 50 pounds में यहाँ पर आपको मिलेंगे Marvel, Disney, Star Wars और National Geographic Shows आपको जल्दी करनी होगी क्योंकि यह offer खतम हो रही है 23rd March याने Monday को तो दोस्तो उमीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी वीडियो बनाना मेरा काम है लाइक करना ना करना आपका काम है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना हमारे चैनल LifeCast को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाईए और All Select कीजिए ताकि आपको हमारी सारी नोटिफिकेशन्स सबसे पहले पहुंचे अगर वीडियो अच्छी नई लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताईए हम अगले वीडियो में जरूर इंप्रूफ करेंगे अगर आप फेस्बुक पे वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हम फेस्बुक पर भी हमारा पेज है जिसका नाम है One LifeCast आप फेस्बुक पे जाएं और हमारे पेज को लाइक जरूर करें वैसे हमें वीडियो टॉपिक्स की हमेशा तलाश रहती है अगर आपके पास कोई सुजाव हो, कोई सजेशन्स हो तो हमें जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में आज के लिए बस इतना ही हमारे दूसरे वीडियो के लिए उपर दिया हुआ आई बटन क्लिक करें और हमारे वीडियो को जरूर सपोर्ट कीजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए वाश यो हैंड्स, कीप क्लीन और नमशकार